हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं ज्योग्राफी के चैप्टर, यानी ज्योग्राफी जो भूगोल है ये अत्यंत महत्वपूर्ण चैप्टर होने वाला है, क्योंकि इसमें हम भूगोल के विषय में बहुत ही विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे। चलिए देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। गन्ना, देखिए गन्ना भारत के जो है देशज फसल है और भारत में गन्ना उत्पादन का क्षेत्र जो है विश्व में सब देशों से अधिक है। गन्ने की फसल के लिए उष्ण और आर्द्र जलवायु चाहिए, यद्यपि पर्याप्त वर्षा नहीं होती है तो सिंचाई के साधन जरूर होनी चाहिए। तो ये गन्ना के लिए जो है महत्वपूर्ण है कि गन्ना की फसल जो है उष्ण और आर्द्र जलवायु में होता है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है। कहते हैं उपजाऊ जो होता है ये मैक्सिमम दोमट एवं काली चिकनी मिट्टी दोनों ही गन्ना के पैदावार के लिए उपयुक्त होती है, यानी ये दोमट मिट्टी में भी और काली मिट्टी में भी जो है गन्ना का अच्छा उत्पादन हो सकता है। गन्ने की खेती दो प्रमुख पट्टियों में होती है। एक तो होता है उत्तर मैदानी क्षेत्र में, जिसका विस्तार जो है पश्चिम में पंजाब राज्य से पूर्व में बिहार राज्य तक है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण है। दूसरा भाग जो है भारत के दक्षिण प्रायद्वीपीय क्षेत्र से गुजरात से लेकर महाराष्ट्र, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश होते हुए तमिलनाडु तक फैला हुआ है, तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात है। कहते हैं गन्ने के जो है सकल जो है बोया क्षेत्र का 60% से अधिक भाग भारत के उत्तरी मैदान भाग में है, परंतु प्रति हेक्टेयर गन्ने का उत्पादन दक्षिण भारत के क्षेत्र में उत्तरी मैदानी क्षेत्र में अधिक होते हैं। तो काफ़ी महत्वपूर्ण है गन्ने गन्ना के अंतर्गत ये क्वेश्चन। गन्ना उत्पादन के जो है अग्रणी राज्य उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, कर्नाटक, तमिलनाडु और आंध्र प्रदेश है। कहते हैं वर्ष जो है 2000 से 2001 में करीब जो है 300 लाख टन गन्ने का उत्पादन भारत में हुआ, जो उस वर्ष पूरे विश्व में सर्वाधिक था। भारत में कई प्रयास किए जा रहे हैं जिससे गन्ना के उत्पादक में जो है वृद्धि हो सके। इस दिशा में सक्रिय गन्ने की कई किस्म को जो है विकसित किया गया है, जिनकी उत्पादकता सामान्य गन्ने किस्मों से बहुत ज़्यादा है। कहते हैं गन्ना अनुसंधान अनुसंधान संस्था कोयम्बटूर जो है तमिलनाडु इस दिशा में सक्रिय रूप से कार्यरत है, जो कि काफ़ी महत्वपूर्ण है गन्ना के उत्पादन के लिए। अब इसी बात को अगर हम देखें मैप के अंतर्गत तो काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। देखिए यहाँ पर मैप भी दर्शाया गया है जो काफ़ी महत्वपूर्ण है। गन्ना के प्रमुख क्षेत्र कहते हैं, एग्जाम व्यू से क्वेश्चन काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है, तो इसको जो है अच्छे से जो है मैप को भी आपको समझना जरूरी रखता है। यहाँ पर आप देख सकते हो कि गन्ना के जो है प्रमुख उत्पादन क्षेत्र जो है देखा जाए तो पंजाब से शुरू होके जो है बिहार के कुछ क्षेत्र तक भी आते हैं और मध्य प्रदेश के भी क्षेत्र थोड़े से आ रहे हैं और उत्तर प्रदेश तो आ ही रहा है। उत्तर प्रदेश मैक्सिमम हर एक क्षेत्र में जो है गन्ना होती है, जो कि मैप्स में ही पता लग रहा है।
साथ में महाराष्ट्र के क्षेत्र भी नज़र आ रहा है और गुजरात के क्षेत्र भी इसमें आता है। तो ये गन्ना के उत्पादन के आदर्श क्षेत्र हैं जो कि काफ़ी आपके जो है मैप में दिया गया है और ये एग्जाम व्यू से भी काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है गन्ना, कि गन्ना के रिगार्डिंग कोई ना कोई क्वेश्चन जरूर एग्जाम में आता है और ये महत्वपूर्ण भी रहता है। तो इसको मैप को भी आपको अच्छे से स्टडी करने की आवश्यकता है, क्योंकि एग्जाम व्यू और प्लस जो है एमसीक्यू के रिगार्डिंग अगर कोई बच्चे कॉम्पिटिशन तैयारी कर रहे हैं तो उनके लिए भी ये मैप जो है काफ़ी इंपॉर्टेंट है और ज़रूरी भी है।